शास्त्र, स्क्रिप्चर्स, इनके भी अलग अलग स्तर होते हैं। जैसे कि नीति शास्त्र, नीति शास्त्र के ऊपर भी आते हैं धर्म शास्त्र, उसके ऊपर भी आता है भक्ति शास्त्र। इनके अलग अलग स्तर होता है। लेकिन जो हायर होता है, जो टॉप मोस्ट लेवल का होता है, उसकी बात माननी पड़ती है। तो भक्ति शास्त्र के आगे नीति शास्त्र, धर्म शास्त्र कुछ नहीं है। ऐसे बहुत सारे बातें आता है iskcon के बारे में। देखिए ये लोग कृष्ण का हाईलाइट कर रहे हैं, कृष्ण के बारे में ज़्यादा चर्चा कर रहे हैं, कृष्ण के बारे में ज़्यादा बता रहे हैं, क्योंकि ये सच में मूर्खता वाली बातें हैं। ये लोग समझ नहीं पाते कि शास्त्रों में क्या बताया गया है। जैसे कि वेद, वेद का लैंग्वेज इतना टफ है कि वो समझना मुश्किल हो जाता है। उसका जो संस्कृत का जो श्लोक वगैरह जो भी है वो समझना बहुत सारे मुश्किल होता है। तो उसको डिस्क्राइब करने के लिए, उसको अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए पुराण, पुराण की आवश्यकता पड़ी। पुराणों में वेद को, जो चार वेद है, उसको अच्छे से एक्सप्लेन किया गया, उसको अच्छे से डिस्क्राइब किया गया। फिर पुराण के बाद उपनिषद आई, उसमें और भी अच्छे से एक्सप्लेन हुआ। तो ऐसे ही हायर जो लेवल होता है ऐसे डिस्क्राइब किया जाता है, हाईलाइट किया जाता है अलग-अलग शास्त्रों के द्वारा। ऐसे प्रभुपाद जी के बारे में बहुत सारे बातें आते हैं। ये जो प्रभुपाद जी है, उनके जो Bhagavad Gita है, हर जगह में Krishna Krishna, Krishna conscious, Krishna consciousness, सब जगह में कृष्ण को भर दिया Bhagavad Gita में। ये प्रभुपाद स्वामी जी ने हर जगह भक्ति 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 डाल दिए, पूरा Bhagavad Gita को भक्ति में, स्पिरिचुअलिटी में भर दिया। जहां कर्मयोग है वहां पे action in Krishna consciousness, Krishna भक्ति वाले कर्म करो। Bhagavad Gita के ज्ञान योग, knowledge in Krishna consciousness, Krishna के बारे में ज्ञान प्राप्त करो, कृष्ण के बारे में ज्ञान भरी बातें करो। और Bhagavad Gita के ध्यान योग, practice in Krishna consciousness, Krishna पे ध्यान लगाओ, कृष्ण की भक्ति करो, कृष्ण पे मेडिटेट करो, उनके नाम जप करो, चैंटिंग करो। पूरे Bhagavad Gita Prabhupada ने भक्ति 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 कृष्ण कृष्ण हाईलाइट कर दिए। ये क्या किया स्वामी जी आपने? ये तो ना इंसाफी है। ये कैसे है, सिर्फ कृष्ण को हाईलाइट कर दिया गया Bhagavad Gita में। तो iskcon वालों को बहुत सारे बार सुनने पड़ते हैं कि ये जो आप लोग बताते हो iskcon के भक्त, Bhagavad Gita Yatharup, Bhagavad Gita as it is, ये नहीं है, यथारूप नहीं है, ये झूठ है। हर जगह कृष्ण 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 भक्ति भक्ति भक्ति, ये सब क्या कर दिए? जिन श्लोकों पे कृष्ण है ही नहीं वहां पे भी कृष्ण घुसा दिया आपके प्रभुपाद जी ने, ये क्या कर दिया? तो प्रभुपाद जी ने कहा कि तुम लोगों का जो Bhagavad Gita है वहां पे जो इन श्लोकों में कृष्ण भगवान थे, कृष्ण थे, वहां से तुम लोग कृष्ण को भी हटा दिए और खुद के जो ख्याली पुलाव जी भरी बातें हैं, जो परिकल्पनाएं भरी जो श्लोक है, अपने टीका सिद्धांत वो घुसा दिए, भगवान की वाणी को हटा के अपनी वाणी घुसा दिए। भगवान का जो वाणी का जो असली मतलब है वो नहीं डाले तुम लोगों ने, अपने सिद्धांत अपना ये वो सब घुसा दिए, लेकिन भगवान के वाणी को हटा दिए, भगवान को हटा दिए, कृष्ण को हटा दिए वहां से। सिर्फ लाइन पढ़ने से नहीं होते, बोलने का पीछे जो कहा है उनका कॉन्टेक्स्ट अच्छे से समझना चाहिए, वो किस मनोभाव से बोल रहे हैं, क्या भाव से बोलना चाह रहे हैं, भगवान कैसे क्या कहना चाह रहे हैं, वो प्रभुपाद जी अच्छे से समझ पाए। इसलिए प्रभुपाद जी अच्छे से एक्सप्लेन किए, अच्छे से वर्णन किए भगवान की वाणी को भगवत गीता में। लेकिन ये दुनिया के जो भौतिक लोग हैं, संसारिक लोग हैं, जो भोगी है, वो लोग समझ नहीं पाते, अपने कुछ लगाते हैं, अलग सा अपना एक्सप्लेनेशन देते हैं, डिस्क्राइब करते हैं भगवत गीता को, जहाँ पे भगवान है भगवान की वाणी को और भगवान को भी हटा देते हैं, खुद को प्रस्तुत करते हैं भगवत गीता में। तो प्रभुपाद जी ने कहा तुम लोगों ने तो हटा दिए जहाँ भगवान थे, तो उसको बैलेंस करने के लिए जहाँ कृष्ण भगवान नहीं है वहाँ पे भी कृष्ण भगवान दिए, और जिन श्लोकों पे कृष्ण भगवान थे उनको और भी ज़्यादा हाईलाइट किया मैंने। भगवत गीता का जो एक श्लोक है, सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज, ये मैंने पढ़ी है कई बार। और इस श्लोक को लेके जो अद्वैतवादी है उनका अलग सा एक्सप्लेनेशन है, अलग सा डिस्क्राइब है, वो अलग तरीके से बताया है सर्वधर्मान परित्यज्य। इस श्लोक में भी क्या खेल खेलेंगे अद्वैतवादी, सभी धर्मों का परित्याग कर दो और मेरे शरण में आ जाओ, मेरे भक्ति करो। लेकिन बदमाश इस श्लोक में भी वो लोग कपट कर गए, खेल खेल गए, क्योंकि जिनके मन में कपट होता है, धूर्त होता है वो लोग, वो वहां पे भी खेल खेलते हैं, कपट करता है ये जो अद्वैतवादी है। और आदि शंकराचार्य की जो भगवत गीता है वहां पे वो साफ साफ बता रहे हैं कि ये नीचे आके भगवान की शरण में लेके कृष्ण की शरण में जाके उनकी भक्ति करके फिर हमें वापस जाना है इस संसार को छोड़ के। वो साफ साफ बता रहे हैं कि कृष्ण की शरण लेना है, कृष्ण की भक्ति करना है, आदि शंकराचार्य बता रहे हैं। लेकिन उनका जो अनुगामी है, सब अनुयायी है, वो खेल खेल रहे श्लोकों के साथ, उनका अलग एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, अलग डिस्क्राइब कर रहे हैं। वो लोगों का क्या एक्सप्लेनेशन है, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम, वो जो एक अद्वैत है वो मेरे शरण में आए, उनके शरण में जाना है, वो ऐसे एक्सप्लेन कर रहे हैं, कुछ भी बता रहे हैं। आदि शंकराचार्य ने तो सराफत से बताए थे कि कृष्ण को समर्पित होना है, कृष्ण की ही भक्ति करना है, लेकिन ये लोग का कुछ अलग चल रहा है, अलग ही मतलब निकाल रहे हैं ये लोग। लेकिन देखा जाए तो प्रभुपाद जी ने जो भगवत गीता एक्सप्लेन किया है, उनका जो अनुवाद है वो यथारूप है, एज it is है, क्योंकि कॉन्टेक्स्ट क्लियर होना चाहिए, भाव क्लियर होना चाहिए। अगर कोई कॉन्टेक्स्ट क्लियर नहीं है तो उसका जो मतलब है, एक्सप्लेनेशन है, वो भी समझ नहीं आएगा। जैसे कि एक नॉर्मल व्यक्ति को बता दिया जाए, ए घोड़ा दबा दे, वो बोलेगा घोड़ा, घोड़ा कैसे दबाए यार, क्योंकि उसको मालूम नहीं है। लेकिन कोई अगर गुंडे को बोले, कोई किलर गैंगस्टर, ए घोड़ा दबा दे, तो वो बोलेगा हाँ ढिचका गन चला देगा। लेकिन कोई मामूली सा व्यक्ति, नॉर्मल साधारण व्यक्ति को बोला घोड़ा दबा दे, उसको पता ही नहीं होगा, उसको बोलना पड़ेगा घोड़ा मतलब तमंचा, गन, डिस्काउंट, डाई, तो ऐसे ही कॉन्टेक्स्ट क्लियर होना चाहिए ना, तब जाके एक्सप्लेनेशन करोगे तो समझ में आएगा अच्छे से। तो व्यवहार जो यूज कर रहा है उसके आधार पे मीनिंग पता लगता है क्या होना है। जो उसको यूज करता है, जो चलाता है, उसको पता है जी घोड़े दबाने का मतलब क्या है, सही है ना। तो कॉन्टेक्स्ट क्लियर होना चाहिए, नहीं तो मीनिंग मतलब एक्सप्लेनेशन भी गलत गलत तरीके से दिमाग में घुसेगा। अगर मैं बताऊं एमजी रोड पे मेरा घर है, क्या मेरा घर एमजी रोड के ऊपर ही है? रोड के ऊपर ही मैंने घर बनाया? मेरा घर एमजी रोड में साइड में कोई कॉलोनी में कोई प्रॉपर्टी में मेरा घर है, ना कि रोड के ऊपर है। एमजी रोड में मेरा घर है। हर शब्द का, हर टेक्स्ट का एक कॉन्टेक्स्ट होता है। अगर किसी टेक्स्ट का, किसी शब्द का कॉन्टेक्स्ट क्लियर नहीं है तो उसका एक्सप्लेनेशन मीनिंग भी समझ नहीं आएगा। तो फिर ढूंढते रहेगा, वो रोड में ही ढूंढते रहेगा कहाँ है। Bhagavad Gita में भी कर्म योग, कर्म योग क्या, कर्म योग क्या है कि कर्म योग मतलब action in Krishna consciousness, Krishna भक्ति वाले कर्म करना चाहिए। तो ये सब जो ऊंची सिद्धांत है, ऊंची दर्शन है, ऊंची कॉन्टेक्स्ट है, शब्द है, मीनिंग है, जो लोग समझ नहीं पाते हैं वो ऐसे मूर्खता वाली बातें करते हैं, अलग अलग भटक जाते हैं, अटक जाता है कहीं पे कि ऐसे कैसे बता दिए Prabhupada जी ने, ऐसे ही करते हैं वो लोग। तो हर शिक्षा का एक ऊंचा उदाहरण होता है, एक ऊंचा एग्जाम्पल होता है, तो उसको अच्छे से समझना पड़ता है हमें, फिर जाके वो हमारे दिमाग में क्लियर हो जाता है। जय श्री कृष्णा, धन्यवाद, thank you very much.